इधर उत्राखंड में चार धाम यात्रा चल रही है और इस बीच एक केदारना से जुड़ी एक बड़ी ख़बर आई कि यहां एक बड़ा हाथसा कल गया केदारना धाम जाते वक्त एक हेलिकॉप्टर क्रेश होने से बच गया पाइलट ने बहुत जाबाजी और सूजबूच से एक बड़े हाथसे को रोक लिया हवा में मंडराता ये हेलिकॉप्टर बहुत बड़े हासे का शिकार होने से बच गया केदारना धाम में भगवान भोलिनात के दर्शन के लिए इस हेलिकॉप्टर में 6 यात्री सवार थे लेकिन उन्हें क्या पता था कि ये हवाई सफर उनका सफसे बड़ा इंतिहान लेने वाला है Crystal Company का हेलिकॉप्टर फाटा से केदानना धाम के लिए जा रहा था सिर्सी हेलिपैट से उडान भरी थी लेकिन जैसे ही हेलिकॉप्टर केदानना धाम के नज़्दीक पहुचा तो उसमें अचानक तक्नीकी खराबी आ गई पाइलेट उसे कंट्रोल में करने की कोशिश करता रहा लेकिन ये मुश्किल होता जा रहा था हेलिकॉप्टर के रोटर में खराबी आई थी हेलिकॉप्टर में बैठे सभी छेयातियों की हालती खराब हो गई उनकी आँखों के सामने अंधेरा सचा गया अब कोई चमतकार ही उनकी जान बचा सकता था केदार घाटी का हेलिपैट पेहत नजदीक था लेकिन पाइलेट ने सूजबूस दिखाते हुए उसे पहले ही लेंड करने का फैसला लिया क्योंकि अगर फैसला लेने में देरी होती तो यात्रियों की जान पर भारी पढ़ सकता था हेलिकॉप्टर प्रैश भी हो सकता था लेकिन पाइलेट ने हेलिपैट से सौ मीटर पहले ही उसकी सफल लेंडिंग करवा दी मिट्टी वाली जगह पर हेलिकॉप्टर को उतार दिया इसके बाद हेलिकॉप्टर में मौजूद सभी लोगों ने राहत की सांस लिए भगवान भोले रात का शुक्रिया अदा किया यात्री जब हेलिकॉप्टर से बाहर उत्रे तब उनकी जान में जान आई आज सुबह क्रिस्टल कंपनी ने सीर्शी से उडान भरी थी और एक पाइलट है और जो कि सभी सुरक्सित है दसमाई से चार धाम की यात्रा शुरू हुई थी उसके बाद से किदान ना धाम में श्रद्धालों का हुजूम उबर रहा है रोज 25,000 से जादा तीर्ध्यात्री किदान नाथ पहुच रहे है नौ हेलिकॉप्टर कंपनिया श्रद्धालों को धाम तक पहुचा रही है हेलिकॉप्टर में आई तखनीकी खरावी से यात्री मुसीबत में पड़ गए गनीमत रही कि जानमाल का नुक्सान नहीं हुआ लेकिन हेली सेवा पर सवाल जरूर खड़े हो रहे है और इसी के साथ इस बुलिटिन में इतना ही खबरें जारी रहेंगी